नमस्कार व्यूअर्स, sindoor ki keemat Season 2 में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब एक तरफ तो यहां पर मीठी अकेले ही गुंडों का सामना कर रही होती है, तो वहां पर रुचिता और पारो आ जाती हैं, जहां पर पारो नागिन होती है तो उसे देखकर काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है मीठी, क्योंकि उसे पहले किसी एक सांप ने काट लिया था, तो इस वजह से सांप को देखकर काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। लेकिन रुचिता बोल देती है कि ये हमारी दोस्त है, ये पारो है, ये इच्छाधारी नागिन है। तो फिर वहाँ पर तीनों अच्छी तरीके से अच्छी दोस्त बन जाती हैं और बोल देती हैं कि जब कभी भी हम तीनों को एक दूसरे की ज़रूरत होगी तो हमेशा एक दूसरे की रक्षा करेंगे। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है, जहां पर अब होने जा रही होती है मीठी की शादी, जहां पर मीठी की शादी होने वाली होती है किशन के साथ। लेकिन चाहे कुछ भी हो जाए, राणा ठान लेता है कि वो मीठी की शादी किसी और से नहीं होने देगा, क्योंकि वहां पर अब सबके सामने मीठी की मांग भरने वाला है राणा। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है, जहां पर अब सुमन के साथ होने वाला एक और हादसा, क्या उसके पीछे भी होगा राणा का हाथ? क्या अब की बार राणा बचा पाएगा मीठी को, या फिर ये है किसी और की चाल?